और अभी आप लोग खुद देखो, मैं अपने कंट्री इंडिया में बैठा हूँ लेकिन मुझे डेटा मिल रहा है यूनाइटेड स्टेट्स से। इसी तरह आप लोग भी कर सकते हो भाई, इसके लिए पैसा नहीं लग रहा है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा। इसीलिए गूगल ने सिर्फ हमें 83 रिजल्ट दिखाया। तो इस तरह के कीवर्ड पे आपको टारगेट नहीं करना है। कम मेहनत में ज़्यादा कमाई, और अगर और थोड़ा ज़्यादा मेहनत करो तो और भी अच्छा कमाई, ये सिर्फ पॉसिबल है International Blogging करके। और International Blogging मतलब आप टायर वन कंट्रीज को जैसे यूएस, यूके, कनाडा जैसे कंट्री को टारगेट करके पॉसिबल है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे दिक्कत ये नहीं है कि लोग टारगेट करना चाहते हैं, दिक्कत यहाँ पे है कि भाई लोगों को ये पता नहीं चल रहा है कि अगर हम यूएस को टारगेट करेंगे, यूके को टारगेट करेंगे तो कौन से कीवर्ड पे आर्टिकल डालेंगे, कैसे कीवर्ड पे डालने से वो रैंक करेगा। और यही सबसे बड़ा इशू है, क्योंकि लोग तो जो ब्लॉगर्स है वो रिसर्च करके लिख देंगे कंटेंट, लेकिन सबसे पहले ये आइडिया होना चाहिए कि मुझे पर्टिकुलर इसी कीवर्ड पे आर्टिकल डालना है जो कि रैंक हम लोग कर सकते हैं। और आज के इस वीडियो में मैं आपको वही सिखाऊंगा कि आप लोग कैसे Keyword Research करोगे यूएस एंड यूके जैसे कंट्रीज को टारगेट करके। दोस्तों आप सबसे पहले समझने के लिए कोशिश करना, देखो वीडियो को अच्छे से समझो, अगर कहीं पे नहीं समझ आ रहा है उसको दोबारा देखो, क्योंकि मैं प्रॉपरली समझाने के लिए कोशिश करूंगा। और स्टिल नहीं समझ पा रहे हो तो कमेंट करना, मैं आपको वो समझा दूंगा, ठीक है। और ये प्रोसेस आप सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी ट्रैफिक आया इंटरनेशनल लेवल पे तो आपको अच्छा कमाई करके देके जाएगा। तो इसीलिए आप थोड़ा धैर्य रखिए और सही से समझिए, क्योंकि अगर आप यहाँ से रिजल्ट ले लेते हो भाई अपना सपना पूरा कर सकते हो। क्योंकि हर एक ब्लॉगर का ड्रीम होता है भाई Blogging से अच्छा कमाई करूंगा और हर एक ड्रीम पूरा करूंगा। तो यही दोस्तों आपके पास मौका है जो कि International Blogging करके ही पूरा हो पाएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी दोस्तों मैं स्क्रीन पे आ चुका हूं। अभी हम लोग क्या करेंगे, Keyword Research करेंगे, वो भी International Blogging के लिए, यानी कि टायर वन कंट्रीज को टारगेट करके Keyword Research करेंगे, उनका कीवर्ड निकालेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैंने यहाँ पर रिसेंटली International Blogging कोर्स शुरू ही कर दिया है। जैसे कि आप देख सकते हो, सबसे पहले मैंने वीडियो डाला है seven best US blogging niche. अगर आपको यूएस में टारगेट करना है तो डेफिनेटली ये वीडियो चेकआउट करिए, क्योंकि यहाँ पे आपको निच के बारे में आइडियाज़ मिलेंगे। और उसके बाद मैंने ये केस स्टडी भी किया है कि माइक्रो एंड नैनो ब्लॉग बना के आप लोग कैसे लाखों में कमाई कर सकते हो। तो ये दोनों वीडियो इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा, आपको बहुत आइडिया मिलेगा International Blogging के बारे में। अभी हमारा जो मेन टारगेट है कि हम लोग Keyword Research करेंगे। आप सबसे पहले आप निच डिसाइड करेंगे कि कौन सा निच पे आपको काम करना है इंटरनेशनल लेवल पे, उसके बाद हमें Keyword Research करना होता है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे अपना निच सेलेक्ट कर लिए हो ये वाला वीडियो देख के और कुछ थोड़ा बहुत रिसर्च करके, देन बहुत अच्छा है। अब हमें कहाँ जाना है, कोई टूल के अंदर चलना है। आप लोग फ्री Keyword Research टूल भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे इस्तेमाल करूँगा SEMrush का, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ओपन कर रखा है SEMrush। तो कुछ लोग कहेंगे कि भाई हमारे पास तो SEMrush नहीं है, तो हम क्या करें, कैसे करें, तो मैं आपको बता दूं, आप लोग भी SEMrush को फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो। थोड़े टाइम के बाद आगे आपको बता दूंगा कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं आ चुका हूँ, यहाँ पे बोल रहा है एंटर डोमेन नेम, यूआरएल और कीवर्ड SEMrush के अंदर। सबसे पहले आपको यहाँ पे कीवर्ड डालना पड़ेगा। मान के चलो आपने जॉब के बारे में, गेम के बारे में या फिर कोई फाइनेंस के बारे में अपना ब्लॉग बनाने का सोचा है, या फिर आपका ऑलरेडी ब्लॉग है उसमें, तो उसी के अंडर आपको क्या करना है, Keyword Research करना है यूएस के लिए, यूके के लिए। तो कैसे करेंगे, इसीलिए सबसे पहले हमारा जो प्राइमरी कैटेगरी होगा, निच होगा, उसका मेन कीवर्ड हम लोग यहाँ पे डालेंगे। मान के चलिए मैं यहाँ पे गेम का एग्जाम्पल लेता हूँ, गेम्स, उसके बाद एंटर करूँगा तो गेम्स के अंदर जितने सारे कीवर्ड्स होंगे मुझे यहाँ पे भी दिखने वाले हैं, उनके अंदर मैं क्या करूँगा, आर्टिकल्स वगैरह डालूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो इंडिया का डेटा है, हमें क्या करना है भाई, सबसे पहले देखो जो डेटा हमें इंडिया का दिखेगा, हमें International Blogging करना है, तो हम लोग यहाँ पे उसको चेंज करेंगे United States, United States, United Kingdom और कनाडा, यहाँ पे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। तो हम लोग सबसे पहले यूनाइटेड स्टेट के लिए चलते हैं और यहाँ पे मैं आ गया यूनाइटेड स्टेट के अंदर। अभी आप देखोगे भाई गेम्स जो कीवर्ड है, इसी कीवर्ड पे बहुत अच्छा सीपीसी है, 0.24 का सीपीसी है और बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे कि एग्जैक्टली सीपीसी कैसे काम करता है, तो ऑलरेडी मैंने वीडियो डाल रखा है, ये वाला वीडियो कि एग्जैक्टली आप सीपीसी कैसे फाइंड कर सकते हो, ये वाले वीडियो पे मैंने बता दिया है कि आप कोई भी कीवर्ड का सीपीसी कितना है जान सकते हो, वो वाला वीडियो देख सकते हो। इसका लिंक मैंने जो भी वीडियो रेकमेंड किया इनका लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो ये वाला वीडियो, तो यहाँ पे आपको आइडिया मिल जाएगा कि एग्जैक्टली सीपीसी इस कीवर्ड के अंदर कितना हो सकता है, ठीक है। तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, क्या नीचे आएंगे, आइडियाज़, कीवर्ड आइडियाज़ पे चलना है, क्योंकि हमें जो कीवर्ड हमने डाला उसके अंदर या फिर उसी के बेसिस पे हमें तो डेटा काम नहीं करना है, गेम्स पे काम करना है। और ये एक हाईली कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है, जैसे कि कीवर्ड डिफिकल्टी 100 बता रहा है, तो इस पर तो हाथ ही नहीं लगा सकते, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ पे जाना भी नहीं है, हमें क्या करना है, हमें कुछ ऐसी कीवर्ड पे टारगेट करना है जिस पे कंपटीशन नहीं होगा, क्योंकि हमें चाहिए क्विकली रैंकिंग और थोड़ा ट्रैफिक आएगा तभी कमाई होगा। इसके लिए हम लोग करेंगे क्या, यहाँ पे दिमाग लगाएंगे, low competition कीवर्ड निकालेंगे, क्योंकि हमें पता है जो टायर वन कंट्रीज होते हैं उनका जो लोएस्ट सीपीसी हमारे यहाँ पे वो हाईएस्ट सीपीसी के बराबर होता है। इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, low competition कीवर्ड निकालेंगे ताकि हमें मिनिमम से मिनिमम सीपीसी भी मिलेगा ना तब भी चल जाएगा। इसके लिए सिंपली हम लोग क्या करेंगे, कीवर्ड वेरिएशन, सारे कीवर्ड्स को देखेंगे क्या क्या कीवर्ड्स अवेलेबल है। उसके बाद व्यू ऑल पे मैंने क्लिक कर दिया, तो आप लोगों को भी सेम आज इट इज इसी तरह काम करना है, ठीक है। Keyword Research आप लोगों को भी इस तरह करना है। और यहाँ पे देखिए मैं आपको सबसे पहले टूल इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन सिर्फ टूल में हमें अच्छे कीवर्ड्स नहीं मिलेंगे। जो भी डेटा आपको बता रहा हूँ ना, समझने के लिए कोशिश करो।
सिर्फ टूल से हमें एग्जैक्ट डेटा नहीं मिलेगा, थोड़ा हम और एडवांस में काम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आ गया सारा का सारा कीवर्ड्स। लेकिन लोग क्या करते हैं, Micro niche में जाने के लिए कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, आप Micro niche में जा सकते हो, उसको लॉन्ग टेल बना सकते हो। यहाँ पे फ्री, अगर आप चाहते हो कि भाई गेम्स फ्री लगा के कोई आपका कीवर्ड बने, आपका निच बने, फ्री गेम्स या फिर, तो यहाँ पे आपको आइडियाज़ मिल जाते हैं। देखिए यहाँ पे सजेशंस, जो सजेशंस है उनको आप कंबाइन करके एक निच बना सकते हो, उसके बाद Micro niche बना सकते हो। ये सजेशंस यहाँ पे मिलते हैं। लोगों को आइडिया नहीं मिलता भाई Micro niche कौन सा है, निच कौन सा है। ऑलरेडी मैंने जो Blogging कोर्स का मेरे चैनल पे चल रहा था, दिखाता हूँ आपको, प्लेलिस्ट पे आओगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा फुल Blogging कोर्स। इसके अंदर जो वीडियोस है उसके अंदर आइडियाज़ आपको मिल जाएंगे कि नीच क्या होता है, मार्केट क्या होता है, किस तरह काम करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर आप रियली इंटरेस्ट रखते हो Blogging के अंदर, then definitely channel को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं Blogging के रिगार्डिंग वीडियो बनाता हूँ और इसके लिए आपको पैसा नहीं लगेगा। सब्सक्राइब करने के बाद सीधे बेल आइकन पे प्रेस करें और ऑल पे दबा दें, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन भी आप लोगों को मिल जाए, ठीक है। तो आप वो कंसेप्ट क्लियर हो जाइए कि निच क्या है, मार्केट क्या है। और उसके बाद आपको यहाँ पे दिखेगा बहुत सारे ऐसे कीवर्ड्स जो कि हम जोड़ के उसके लॉन्ग टेल कीवर्ड बना सकते हैं और उसके अंदर भी हमें ढेर सारे कीवर्ड्स मिलेगा। जैसे कि हमने यहाँ पे डाला गेम्स, तो सबसे पहले देखो गेम्स के टॉप है फ्री वे, मतलब फ्री गेम्स ऐसे लगाएंगे। तो यहाँ पे अगर हम क्लिक कर देते हैं ना, तो देख लो क्या दिखेगा आपको। देखिए हमने यहाँ पे फ्री में ऐड किया, फ्री में क्लिक किया तो ऑटोमेटिक यहाँ पे फ्री के साथ जितने भी सारे कीवर्ड्स होंगे, देखिए free games, free online games, free games online, तो इसी तरह हमें सारा डेटा मिल गया, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ पे क्या करें, इसको हटाते हैं, ऑल कीवर्ड पे क्लिक करेंगे तो हमें सारे कीवर्ड्स दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे स्पेसिफिकली हमें कीवर्ड के बेसिस पे मिल जा रहा है आइडियाज़ कि हमें इस पे किस तरह का कीवर्ड पे काम करना है। अभी आप क्या करोगे, अभी आपको फिल्टर्स लगाना पड़ेगा ताकि हमें अच्छे अच्छे कीवर्ड्स मिले। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, केडी पे फिल्टर लगाएंगे, क्योंकि हमें रैंक करना है क्विकली, तो हम लोग केडी पे फिल्टर लगाएंगे। और क्विकली मतलब हम लोग यहाँ पे वेरी ईजी पे जा सकते हैं, जीरो टू फिफ्टीन, ये भी काफ़ी सही होगा इनिशियल डेज के लिए। लेकिन धीरे धीरे जब आप ग्रो करोगे तो ये जीरो टू फिफ्टीन नहीं, थोड़ा ऊपर भी जा सकते हो, ईजी ईजी के बाद पॉसिबल पे जा सकते हो। और पॉसिबल क्या, डिफिकल्ट जो फेज है ना उससे ऊपर हार्ड। मैंने कीवर्ड पे टारगेट किया था जिसका जो कीवर्ड डिफिकल्टी था 79, फिर भी वो रैंक हो गया। इसलिए आपको अपना वेबसाइट पे काम अलग लेवल पे करना पड़ेगा, अपना अथॉरिटी थोड़ा बूस्ट करना पड़ेगा, तब कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन स्टार्टिंग डेज में आपको बिल्कुल भी ये ऊपर नहीं जाना है, वेरी इजी पे जा सकते हो स्टार्टिंग डेज में, क्योंकि आपका ब्लॉग रैंक धीरे धीरे करेगा तभी ऊपर जा पाएगा। और जैसे हमने डाला यहाँ पे वेरी इजी। तो आप देख सकते हो कितने सारे मतलब कीवर्ड्स आ गए, थर्टी सिक्स थाउजेंड कीवर्ड्स आ चुके हैं और उस पर भी थ्री पॉइंट सेवन मिलियन का सर्च पोटेंशियल है, टोटल वॉल्यूम सर्च पोटेंशियल। तो उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे बहुत सारे गेम आपको दिखेंगे जिनका वॉल्यूम अच्छा है और सीपीसी वगैरह कुछ का होगा कुछ का नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, देख सकते हो ये वाला देखिए, यहाँ पे 0.41 का सीपीसी है, 0.37, 0.40 और 00 सीपीसी। तो इसी तरह किसी में सीपीसी हो भी सकता है, किसी में नहीं हो सकता है। तो अभी हम लोग और एक फिल्टर लगाएंगे जिससे कि हमें अच्छा डेटा मिले। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, वर्ड काउंट पे नहीं, कॉम्पिटेटिव पे नहीं, ऐसा भी फीचर पे नहीं, सीधे यहाँ पे लगाएंगे रिजल्ट्स इन सर्प, यहाँ पे 99 डालिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग 99 डालेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे और भी हमें तगड़े कीवर्ड्स मिलने वाले हैं, जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे मिल गया अभी टोटल मतलब 15,000 कीवर्ड्स और जिनका वॉल्यूम है टू पॉइंट मतलब टू पॉइंट जीरो यानी कि 2 मिलियंस का वॉल्यूम है, इतने सारे कीवर्ड्स मिल गए। और अभी आप खुद चेकआउट कर लीजिए ये सारे कीवर्ड्स, ठीक है। ट्रैप्ड इन है हेंटाई गेम एकेडमी, ठीक है। और इसी तरह आपको ढेर सारे कीवर्ड मिलने वाले हैं, लेकिन सिर्फ यही डेटा काफ़ी नहीं है हमारे लिए, हम थोड़ा इसमें और रिसर्च करेंगे। जैसे कि ये देखिए, अभी हम इसको ओपन करते हैं, इसको ओपन करते हैं, देखिए ओपन मतलब आप खुद देखिए, जब आपको ये सारे कीवर्ड्स मिलेंगे तो आपको यहाँ पे डबल एरो, डबल एरो जो दिख रहा है उस पर क्लिक करोगे तो ओपन ओवरव्यू यानी कि सारा ओवरव्यू कीवर्ड का मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको आइडिया मिल जाएगा कि इसका सीन क्या है। देख सकते हो यहाँ पे इस जो कीवर्ड है टोटल इस कीवर्ड का volume two player game on blocked, तो यहाँ पे देख सकते हो मतलब डेढ़ लाख का सर्चेस है, वो भी यूएसए से, उसके बाद United Kingdom, Australia, New Zealand, कहा जाए तो टायर वन कंट्रीज सारे के सारे हैं। और सीपीसी देख सकते हो ये है। और ट्रेंड आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि भाई अगर हम ऐसे कीवर्ड पे काम कर देंगे जिसका सर्च ही नहीं हो रहा है तो हमें ट्रैफिक मिलेगा कैसे, इसीलिए हमें ट्रेंड्स को फोकस करना पड़ेगा। जिस पे ट्रेंड्स चल रहा होगा वही कीवर्ड्स पे हम लोग काम करेंगे, अदरवाइज काम नहीं करेंगे। तो ये कीवर्ड पे हम काम कर सकते हैं क्योंकि ट्रेंड गिरा था जरूर, लेकिन अब फिर से ऊपर जा रहा है। तो इसी तरह आपको यहाँ पे आइडियाज मिल जाएगा। और उसके बाद देखो कि यहाँ पे बता रहा है कि भाई 83 रिजल्ट्स टोटल है इस कीवर्ड के लिए। तो यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करके 10 रिजल्ट तक देख सकते हो, लेकिन बस इतना काफ़ी नहीं है। हम लोगों को अभी क्या करना पड़ेगा, थोड़ा मैनुअली रिसर्च करना पड़ेगा, तब जाके हमें वैल्यू मिलेगा। क्योंकि इस तरह से हमें ढेर सारे कीवर्ड मिलेंगे, लेकिन क्या वो कीवर्ड रियली रियली हमारे लिए काम कर सकता है, उस कंडीशन में हमें थोड़ा और दिमाग लगाना पड़ेगा, ये मेथड काफ़ी नहीं होगा, ठीक है। तो उसके बाद हम सिंपली क्या करेंगे, अभी जाएंगे अपने गूगल क्रोम में, क्योंकि गूगल बाबा की जय हो, क्योंकि वही हमें सारा डेटा सही सही देने वाले हैं। तो अभी हम आ जाएंगे गूगल क्रोम में, तब हमें क्या करना पड़ेगा, एक एक्सटेंशन का ज़रूरत पड़ सकता है यूएस के लिए टारगेट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे एक्सटेंशन का नाम मैं बता रहा हूँ, तो सबसे पहले आपको दिखाता हूँ, ये रहा वो एक्सटेंशन, जैसे देख सकते हो वीपीएन इज ऑफ, और ये एक्सटेंशन का नाम है, अगर यहाँ पे रखेंगे बी, अच्छा वीपीएन, इसका नाम थोड़ा देखते हैं क्या है। अच्छा, VPN देख लो, ये रहा वो VPN जो हम यूज़ करेंगे, VPN थोड़ा नाम को यूनिक बना दिए हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, सिंपली सर्च करेंगे गूगल या फिर क्रोम वेब स्टोर, आप सर्च कर लीजिए, आपको मिल जाएगा। क्रोम एक्सटेंशन सर्च कर सकते हैं, क्रोम वेब स्टोर सर्च कर सकते हैं, सर्च कर लीजिए, ठीक है। सर्च करने के बाद जैसे कि मैंने आपको नाम दिखाया, यहाँ पे वही डालिए VPN, ठीक है। और VPN डालने के बाद आपके पास आ गया। देखिए यहाँ पे बहुत सारे VPNs मिलते हैं, जैसे कि होला VPN है और फ्री VPN है। तो हम इसको इस्तेमाल करेंगे, free VPN for Chrome, और ये जो हमने डाल रखा है उसका नाम देखिए ये वाला, ठीक है, VPN, इसको इस्तेमाल मैंने किया है क्योंकि ये थोड़ा एग्जैक्टली काम कर रहा है। क्योंकि बहुत सारे VPN हमें मिल जाते हैं, लेकिन वो क्या होता है ना, मतलब उनका प्रीमियम होता है और इसका भी प्रीमियम है, लेकिन ये फ्री वाला भी काम सही कर रहा है। कुछ VPN में सही से काम नहीं करता है, इसलिए थोड़ा आपको देखना पड़ेगा कौन सा VPN काम कर रहा है कौन सा नहीं कर रहा है। क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं गूगल क्या करता है, अपने रीजन के अकॉर्डिंग डेटा दिखाता है, और हमें VPN इसीलिए यूज़ करना है क्योंकि हम लोग यहाँ पे बैठेंगे और यूनाइटेड स्टेट का डेटा उठाएंगे। उस कंडीशन में हमें क्या करना पड़ सकता है, तो वहाँ का डेटा के लिए वहाँ का लोकेशन भी होना चाहिए, इसीलिए हम लोग यूज़ करेंगे VPN। तो ऑलरेडी मैंने यूज़ कर रखा है, आपको सिंपली इसको जैसे कि अगर नहीं होगा तो मान के चलिए ये वाला VPN use करूँगा, तो इस पर क्लिक करूँगा, ऐड टू क्रोम पे क्लिक करूँगा तो अपने आप ऐड हो जाएगा, ठीक है। देन हम लोग यहाँ पे वो देखिए एक्सटेंशन यहाँ पे सारे मिल जाएंगे, तो अगर क्लिक करेंगे जो जो होगा वो दिखेगा, ठीक है। और भी एक टूल है SEO search stimulator by night, इसका नाम क्या है थोड़ा देख लेते हैं, नाइट वॉच। लेकिन ये इस्तेमाल करने के बाद ना तो गूगल कहेगा आप बॉट ट्रैफिक यूज़ कर रहे हो, इसलिए बार बार रिकैप्चा फिल करने के लिए कहेगा, इसलिए मैंने इसको इस्तेमाल नहीं किया। लेकिन ये भी काफ़ी सही डेटा दिखाता है, ठीक है। लेकिन इस कंडीशन में हमें इसको इग्नोर करेंगे, हम लोग यूज़ करेंगे वही देख सकते हो VPN को, और यहाँ पे हमें मिल जाएंगे बहुत सारे लोकेशंस। VPN is of बता रहा है, तो हमें यहाँ पे इस पर क्लिक करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे जब हम आ जाएंगे तो यहाँ पे हमें बहुत सारे मिल जाएंगे, जैसे कि अभी France, Netherland, Russia, Singapore, UK, United State, ये भी टाइम टाइम पे बदलता भी है, सेम नहीं रहता है, कभी कभी बदलता है। तो हमें इस कंडीशन में क्या करना पड़ेगा अपने हिसाब से। और देखिए यूएस का बहुत सारे लोकेशन नहीं मिलेगा, कुछ कुछ लोकेशन मिलेगा। अगर आप प्रीमियम लेना चाहते हैं, प्रीमियम का प्राइस आप देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे देख सकते हो ये सारे के सारे प्रीमियम्स है। दैट्स वाई हम लोग तो इसको अभी पे नहीं करेंगे, क्योंकि हमें मोस्टली चाहिए यूएस एंड यूके जो कि फ्री में मिल रहा है, तो वही काफ़ी है। और अभी हमें क्या करना है, सिंपली यूएस के अंदर कोई लोकेशन को हम चूज करना है, जैसे कि ऑलरेडी सिलेक्टेड है तो मैं उसको ही सिलेक्ट करता हूँ और देन वापस चलते हैं। अभी हम क्या करेंगे, इसको ऑन कर देंगे, ठीक है। थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा टाइम।
थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपको वेट कर लेना है। और देखिए अभी हो गया हमारा वीपीएन ऑन। अभी आप लोग यहाँ पे क्या सर्च कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे कुछ सर्च करता हूँ, is ocean of game safe, ये भी एक गेमिंग कीवर्ड है और मैंने इसको सर्च भी कर दिया है। देखिए दोस्तों हमारे इंडिया में अभी के टाइम पे एक चीज़ लागू है जो कि अभी यूएस में वो हट चुका है, वो मैं आपको बताता हूँ क्या है। स्क्रॉल डाउन करोगे, देखिए यहाँ पे आपको मोबाइल स्क्रॉल दिख रहा है, मतलब अनलिमिटेड स्क्रॉल, अभी पेज नहीं दिखेगा। ये यूएस में है, लेकिन इंडिया में अभी भी नंबरिंग पे दिखा रहा है, लेकिन कुछ दिन के बाद ये भी इंडिया में भी रिमूव हो जाएगा, वो अनलिमिटेड स्क्रॉल पे आ जाएगा। जितने सारे रिजल्ट्स हो गए सब के सब दिखने वाले हैं, जो कि अभी यूएस में लागू है, जो कि इंडिया में लागू नहीं हुआ है, लेकिन टाइम लगेगा, यहाँ पे भी आ जाएगा। तो इसी तरह आप स्क्रॉल डाउन करते जाओगे करते जाओगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे देखिए सो मोर रिजल्ट्स। लेकिन आप यहीं पे और एक चीज़ देखिए, यहाँ पे बोल रहा है साउथर्न यूनाइटेड स्टेट्स, आपको एग्जैक्टली लोकेशन बता देगा। यहाँ पे देखिए साउथर्न यूनाइटेड स्टेट, यहाँ से डेटा आ रहा है। तो आपको यही देखना है, क्योंकि बहुत सारे फ्री वीपीएन, जैसे कि मैंने यहाँ पे देखा होला वीपीएन, कभी-कभी मैंने इसका भी यूज़ किया था, लेकिन वो दिखाएगा यूनाइटेड स्टेट, लेकिन यहाँ पे मुझे दिखेगा भाई नीदरलैंड। हमें चाहिए भाई यूनाइटेड स्टेट का डेटा, लेकिन अगर नीदरलैंड का डेटा दिखेगा तो हम लोग काम कैसे करेंगे। इसीलिए हमें क्या करना पड़ेगा, यही तरीका इंप्लीमेंट, इसीलिए हमें कुछ ऐसे वीपीएन्स को यूज़ करना पड़ेगा जो कि सही होगा। और अभी आप लोग खुद देखो, हम मैं अपने कंट्री इंडिया में बैठा हूँ, लेकिन मुझे डेटा मिल रहा है यूनाइटेड स्टेट्स से। इसी तरह आप लोग भी कर सकते हो भाई, इसके लिए पैसा नहीं लग रहा है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा, और ये वीडियो खत्म होते होते आपको पूरा आइडिया भी मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमें मिल गया यूनाइटेड स्टेट में, अपने घर में, अपने लोकेशन में, अपने कंट्री में बैठ के बिना पैसा इन्वेस्ट किए यहाँ पे मैं एक्सेस कर रहा हूँ यूनाइटेड स्टेट का डेटा, ठीक है। तो इसी तरह आप लोग भी कर सकते हो। तो अभी हमें दिख गया, अभी हम क्या करेंगे, सो मोर रिजल्ट, यानी कि और जितने सारे रिजल्ट है वो भी देखेंगे वन बाय वन करके, उसके बाद भी देखेंगे, क्योंकि अभी हमें ये नहीं है, मतलब हमें रिजल्ट देखना पड़ेगा। लास्ट पेज में हमें डायरेक्टली जंप नहीं कर सकते क्योंकि वो फीचर गूगल ने बंद कर दिया है। तो जितने सारे रिजल्ट्स होंगे हम उसको देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसी तरह देखिए, अभी मैंने यहाँ पे लास्ट पे टोटल आ गए, तो अभी हमें टॉप पे चले जाना है। अभी आपको फिर भी वही दिखा रहा है, और एक बार यहाँ पे मोर रिजल्ट पे क्लिक करते हैं और देखते हैं क्या है। फिर भी मोर रिजल्ट आ रहा है भाई, अब ख़त्म, अब मोर रिजल्ट नहीं दिखा रहा है। तो अभी ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे आप देख लो कितना बता रहा है। अरे यार फिर भी नहीं बता रहा है टोटल, टोटल यहाँ पे बता ही नहीं रहा है कि कितना रिजल्ट्स है, ठीक है। तो छोड़िए, ये था इसी कीवर्ड के लिए, लेकिन हम लोग कुछ और रिसर्च कर रहे थे तो यहाँ पे वो एक कीवर्ड उठाते हैं। अब दोस्तों हम लोग यहाँ से कोई कीवर्ड को पिक करते हैं, जैसे कि ये वाला कीवर्ड को, ठीक है, इसको क्लिक किया, पिक किया। अभी यहाँ से देख सकते हो यहाँ पे लास्ट वीक अपडेट हुआ था, और अभी गूगल क्रोम में जाते हैं और सर्च पे क्लिक करते हैं, ठीक है। और सर्च करने के बाद देखिए यहाँ पे बता रहा है trapped in hentai game academy, इस पे कितने रिजल्ट्स बता रहा है भाई, गूगल बता रहा है कि मतलब 12 लाख के करीब रिजल्ट्स। और स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा, देखिए इस तरह के रिजल्ट्स दिख रहा है।
तो 12 लाख रिजल्ट से हमें स्क्रॉल करते रहना पड़ेगा नीचे तक आने के लिए। तो नीचे नीचे और कितना देखिए यहाँ पे बता रहा है यूनाइटेड स्टेट, जैसे कि हमने देखा था कि भाई हमारा यूनाइटेड स्टेट पे रैंक हो मतलब, और अभी यहाँ पे देखिए अगेन यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट, अगेन आप लोग देखिए यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट बता रहा है क्योंकि हमारा वीपीएन अभी यूनाइटेड स्टेट कनेक्ट हो चुका है। अब मोर रिजल्ट पे क्लिक करेंगे, देखते हैं कितना तक रिजल्ट दिखाता है गूगल हमें, ठीक है। इस तरह हमें देखना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे बता रहा है ऑलरेडी यहाँ पे 83 रिजल्ट। देखिए यहाँ पे क्या करता है Google, in order to show you the most relevant result we have omitted some entity, sorry we have omitted some entire, we have omitted some entries very similar to the 83 already displayed. तो यहाँ पे कंसेप्ट समझ लो, इसका मतलब गूगल कह रहा है कि भाई यहाँ पे इन्होंने आपको 83 रिजल्ट दिखाया, ठीक है, 83 रिजल्ट दिखाया, लेकिन इसके सिमिलर टाइप का बहुत सारे रिजल्ट्स है जो कि इन्होंने क्या किया, रिमूव कर दिया है, दिखा नहीं रहे हैं। इसका मतलब है कि इस तरह के और भी ढेर सारे वेबसाइट ने आर्टिकल डाल रखा है जो कि रैंक हो सकते थे, लेकिन वो यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। इसीलिए गूगल कहता है कि भाई हमेशा फ्रेश आर्टिकल डालो। अगर हम डबल कोट लगा के डाल देंगे तो देख लो यहाँ पे 4000 रिजल्ट है, कितना, 4000। इसीलिए गूगल ने सिर्फ हमें 83 रिजल्ट दिखाया। तो इस तरह के कीवर्ड पे आपको टारगेट नहीं करना है। अगर करना है तो क्या कर सकते हो, थोड़ा यूनिक तरीके से रिप्रेजेंट करो। क्यों? क्योंकि गूगल ने यहाँ पे खुद कहा कि हमने क्या किया है, ओनली आपको 83 शो किया, लेकिन बाकी जो सिमिलर एंटिटीज थे उनको रिमूव किया है। तो अगर आप किसी के सिमिलर टाइप का कंटेंट डालोगे तो हो सकता है आपका पोस्ट को हटा ही दे, दूसरे पोस्ट को रैंक दे। तो अगर आप कुछ नया करना चाहते हो इस तरह के कीवर्ड पे, तो आपको कुछ नया तरीका, नया इंटरफेस लेके आना पड़ेगा वो क्वेरी के लिए, वो सेम चीज़ के लिए कुछ नया लेके आना पड़ेगा। तब गूगल आपको एक यूनिक रिप्रेजेंट मानेगा और उसको लोगों को शो भी कराएगा उसका रिस्पॉन्स जानने के लिए। लेकिन अगर सेम टाइप का, अगर आपको आइडिया नहीं मिल रहा है, आप देखोगे टॉप 10 में यही यही वेबसाइट है तो उनके जैसा ही मैं बना लेता हूँ, तब आना मुश्किल हो जाएगा। तो आप स्ट्रेटेजी समझो यहाँ पे। सबसे पहले आप क्या करोगे, वो कीवर्ड को पिक करोगे, कोई भी कीवर्ड हो, जैसे कि अगर और एक कीवर्ड लेते हैं, ये वाला कीवर्ड, ठीक है, इसके अंदर यहाँ पे गूगल बता रहा है, मतलब SEMrush बता रहा है कि ये 33 रिजल्ट्स है, ठीक है। और अभी हम इसको गूगल पे डालेंगे, देखते हैं क्या रिजल्ट्स निकल के आ रहा है। देखो यहाँ पे बता रहा है अबाउट 5 लाख से ज़्यादा रिजल्ट्स है, ठीक है। अगर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो सेम चल रहा है प्रोसेस।
पाँच लाख रिजल्ट, और यहाँ पे देखिए ओनली बताया थर्टी एट रिजल्ट दिखाया। तो अगेन आप समझिए, यहाँ पे अगेन वही बात गूगल बोल रहा है, in order to show you the most relevant result. वो गूगल कहता है भाई हम आपको जो यूज़र को मोस्ट रिलेवेंट रिजल्ट शो कराएंगे, इसलिए बाकी जो जितने रिजल्ट्स थे we have omitted some entries very similar to the thirty eight already displayed. तो आपको अगर इस तरह के कीवर्ड पे टॉप पे आना है तो ऐसा ना समझो कि भाई जो बाकी वेबसाइट ने इस पे काम नहीं किया है, लोग भी काम करते हैं, लेकिन सिमिलर टाइप का मत करना, कुछ यूनिक लेके आना, तो तब आप इस पर रैंक कर सकते हो, ठीक है। लेकिन इसी तरह आपको टारगेट करना ही पड़ेगा। और उसके बाद आप देखो, देखो यहाँ पे हमें थर्टी एट रिजल्ट दिख रहा है, लेकिन हम क्या करेंगे, उस पर डबल कोट लगाएंगे, डबल कोट लगाएंगे तब जाके काम करेंगे, डबल कोट लगाएंगे और देन एंटर। उसके बाद देखिए यहाँ पे 600 रिजल्ट्स ओनली है। तो आप खुद समझो, डबल कोट लगाने के बाद गूगल स्पेसिफिकली दिखाता है कौन सा कौन सा आर्टिकल अपने कंटेंट के अंदर ये कीवर्ड को डाल रखा है। तो अभी आप देखो 600 आर्टिकल्स ओनली, ओनली 600 वेबसाइट ऐसे हैं जो कि अपने कंटेंट के अंदर ये कीवर्ड को मेंशन कर रखे हैं। तो आप खुद सोचना, अगर आप कुछ ऐसी कीवर्ड पे काम कर रहे हो जिस पे, जैसे कि हमने पहला देखा था ये वाला, इसमें कितना था चार हज़ार, तो हमें चार हज़ार वेबसाइट के साथ कम्पीट करना है। और उसके बाद आप ये देखो इस पे कितना है भाई छह सौ। तो आप यहाँ पे दिमाग लगाओ। इसी तरह हम और भी ढेर सारे कीवर्ड हमें मिलेंगे ना, तो हम सबको एक एक करके देखेंगे, क्योंकि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, मतलब हम यहाँ पे एक्सेस कर रहे हैं सीधे सीधे यूएस का डेटा, देख सकते हो। सीधे सीधे हम कहाँ पे देख रहे हैं, हम देख रहे हैं यूनाइटेड स्टेट पे कौन सा कौन सा वेबसाइट रैंक कर रहा है, उनका डेटा हम लोग देख रहे हैं, तो हम उनको ही एनालाइज करेंगे। तो उसी के बिहाफ पे हम लोग यहाँ पे रिसर्च करेंगे। अगर हमें यहाँ पे रैंक मिल गया तो अब भाई सोचो यूनाइटेड स्टेट में बहुत अच्छा कमाई होता है। रियली मैं आपको बहुत बार प्रूफ दिखा चुका हूँ और भी आगे प्रूफ लेके आऊँगा ताकि और भी आपको मोटिवेट कर पाऊँ, लेकिन आप खुद समझो चीज़ों को। और इसी तरह और भी कीवर्ड्स उठाओ, जैसे कि ये वाला कीवर्ड उठाते हैं, इस पर बता रहा है कि भाई कितना ट्रैफिक है टू पॉइंट नाइन के, तो इसको देखते हैं। ये बहुत ही लंबा कीवर्ड है, लेकिन स्टिल देखो यहाँ पे बता रहा है भाई इसमें भी एक लाख सड़सठ हजार मतलब रिजल्ट्स है, लेकिन अगर हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इसके लिए कम होगा, क्योंकि मैं इतना लॉन्ग टेल कीवर्ड कहाँ से मिलेगा भाई। देखो यहाँ पे बता रहे हैं ओनली थर्टी टू, और SEMrush कितना बताया, SEMrush बताया थर्टी सेवन, तो आसपास नियर अबाउट होता है। और यहाँ पे देखो ओनली थर्टी टू बताया, लेकिन अगर हम लोग इस पर डबल कोट लगाएंगे, इस पर अगर हम डबल कोट लगाते हैं तो खुद देखो यहाँ पे है इस कीवर्ड पे, इस कीवर्ड पे हमें मिल रहा है टोटल कितना, 9000 रिजल्ट्स। तो आपको इस तरह का कीवर्ड को टारगेट बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपको इनिशियल डेज में रैंक चाहिए तो आपको हमेशा कोशिश करना है डबल कोट लगाने के बाद अगर यहाँ पे आपको दिख रहा है 99 रिजल्ट के नीचे है, नीचे, तब हम उस पर जा सकते हैं। लेकिन जो ये चीज़ हमें बताया, तो देखो ये जो SEMrush बता रहा है कि जो सर्प, सर्च इंजन रिजल्ट पेज में जो है डेटा वो कितना है 37, जो कि हमें गूगल ने यहाँ पे दिखाया ओनली 32 था, तो वो अप्रॉक्स है। लेकिन डबल कोट लगाने के बाद आपको जो 99 से बिलो वाले कीवर्ड्स मिलेंगे वही कीवर्ड पे आर्टिकल डालना है और उस पर आप रैंक पे जा सकते हो। और मेक श्योर, जैसे कि मैंने आपको बोला, गूगल कह रहा है कि भाई सिमिलर टाइप का वेबसाइट को वो लोग रिमूव कर दे रहे हैं, तो आपको सिमिलर नहीं बनाना है, कुछ यूनिक इंटरफेस लेके आना है। तो ये बात भी दिमाग में भर लो, कुछ यूनिक सेम नहीं होना चाहिए। तो ये कंसेप्ट होता है भाई कीवर्ड रिसर्चिंग का। तो अगर आप लोग इंडिया में बैठे हो और ये वीपीएन लगाओगे तो आप यूएस का सर्च रिजल्ट को खुद ही देख सकते हो, और उसको देखने के बाद यहाँ पे आपको मोस्टली लोकेशन चेक करना पड़ेगा। यहाँ पे देखो यूनाइटेड स्टेट लिखा है। तो इसी तरह आप लोग करो, कीवर्ड देखो। और अभी आप बोलोगे भाई हम लोग फ्री में SEMrush को कैसे इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि आपने बोला था। दोस्तों फ्री में आप SEMrush को फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, 14 डेज का फ्री ट्रायल आप ऐसे ही ले सकते हो। और इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, आपको क्रेडिट कार्ड भी नहीं चाहिए, आपको बस एक डेबिट कार्ड चाहिए और उसके अंदर बस एनेबल होना चाहिए इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन। देन आप लोग इसको फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो, सारे के सारे प्रीमियम फीचर्स। और अगर थोड़ा डिटेल में मैं आपको बताऊं तो ये वाला वीडियो चेकआउट कर लेना, इसके अंदर high cpc keywords कैसे फाइंड करते हैं वो भी बताया गया है। और प्रैक्टिकली मैंने ये भी बताया है कि आप लोग किस तरह यहाँ पे जो फ्री में एक्सेस ले सकते हो, किस तरह आप सब्सक्रिप्शन को एनरोल करोगे, फ्री में इसको कैसे इस्तेमाल करोगे, वो यहाँ पे डिटेल में बताया गया है, ठीक है। तो ये वाला वीडियो को भी चेकआउट कर लेना, और ये वाला वीडियो भी कीवर्ड रिसर्चिंग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आई होप कि आपको जो चीज़ें मैं समझाने के लिए कोशिश कर रहा था वो आप समझ चुके हैं, लेकिन पॉइंट यहाँ पे ध्यान दीजिए, मैं जैसे कि बता रहा हूँ, डबल कोट लगाने के बाद अगर आप यूएस को टारगेट करना चाहते हैं और रिजल्ट चाहते हैं तो ये काम जरूर करें। डबल कोट लगाने के बाद अगर आपको यहाँ पे ओनली 99 रिजल्ट दिख रहा है, हालांकि इतना आसानी से कीवर्ड नहीं मिलने वाला है, लेकिन भाई अगर इतना आसान होता तो बच्चा बच्चा ब्लॉगर होता, बच्चे बच्चे भी मतलब हर एक के पास भी करोड़ में रुपया होता। इसीलिए हम लोग ब्लॉगर हैं, हम लोग दिमाग लगा के सब ढूंढेंगे, सब निकालेंगे, तब हम लोग अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, ठीक है। तो मेहनत करना है तब हमें रिजल्ट मिलेगा। और ये देखिए, अगर आप इंडिया में रैंक कर जाते हो या अपने कंट्री पे रैंक कर जाते हो तो क्या होगा, आपके पास हज़ारों में ट्रैफिक आएगा। एक दिन में हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार पेज व्यू आते हैं, लेकिन उसमें दो डॉलर काफ़ी मुश्किल से बनता है।
इसीलिए दोस्तों मैं क्या करता हूँ, अभी के टाइम पे अपना बहुत सारा साइट मेरा अपने रीजन में रैंक कर रहा था, उनको मैं इंटरनेशनल कर चुका हूँ। इसलिए आप भी समय होते हुए समझ जाइए, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, इंटरनेशनल Blogging करिए। तो यहाँ पे देखिए, ये हमने देखा कि इस तरह हम Keyword Research करेंगे। लेकिन यहाँ पे और एक चीज़ है कि भाई आप Micro niche वेबसाइट कैसे बनाओगे और Micro niche के लिए Keyword Research कैसे करोगे, वो एक फुल रोड मैप हो सकता है, जो कि वीडियो ऑलरेडी प्रोसेस है। कुछ दिन के बाद यानी कि दो तीन दिन के अंदर वो वीडियो आ जाएगा, Keyword Research कैसे करोगे Micro niche वेबसाइट के लिए। और मैं तो Micro niche भी नहीं कहूँगा भाई, Nano niche वेबसाइट के लिए Keyword Research कैसे करोगे वो बात करेंगे, ठीक है। क्योंकि उससे पहले मैं आपको और भी एक प्रूफ दिखाने वाला हूँ, अभी नहीं और एक वीडियो पे आएगा कि भाई सिर्फ पचास व्यूज अगर आपके वेबसाइट पे आ गए ना, पचास व्यूज, उसमें भी आप पाँच डॉलर कमा लोगे, वो भी आसानी से। कैसे मैं आपको प्रूफ के साथ आगे वीडियो लेके आऊँगा और Micro niche Nano niche पे भी वीडियोज़ आएगा। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए रियली अगर आपको लगता है कि मैं आपको वैल्यू दे पा रहा हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसके लिए पैसा नहीं लगेगा मेरे भाई। बस आप सब्सक्राइब करेंगे आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और उससे मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा आप लोगों के लिए इस तरह वीडियो लेके आने के लिए। तो दैट्स ऑल, आज के लिए इतना ही रहते हैं और मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद एंड लेट्स ग्रो टुगेदर।